तो हाई फ्रेंड्स, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है मेरे चैनल Gtech pro hindi में। जैसे कि आप लोग को बहुत ही ईगरली वेट हो रहा होगा कि कब जो है हमारे Redmi Note 3 में एम आई वाई टेन का stable अपडेट आएगा। तो बहुत ही ज़्यादा खुशखबरी, एक अच्छा खुशखबरी जो है आपके लिए लेके आया हूँ कि Redmi Note 3 के लिए एम आई वाई टेन का stable अपडेट जो है रोल आउट होना शुरू हो गया है आज से, ठीक है। फिलहाल मुझे जो है नहीं मिला है, कुछ रैंडम यूज़र को जो है मिला है। एक एम आई यू आई फोरम का मैं पोस्ट भी आपको दिखा दूंगा। मैं जो है अभी 9.6.3.0 stable में चल रहा हूँ और बहुत जल्द मुझे भी जो है ये वाला अपडेट मिल जाएगा Redmi Note 3 में। तो अभी जैसे कि एम आई यू आई फोरम में आप देख सकते हैं कि ऊपर लिखा गया है फॉर Redmi Note 3 और जो है उनको जो है अपडेट मिल गया है कुछ रैंडम यूज़र्स को। और इसमें बहुत सारे जो है अच्छे अच्छे फिक्सेस हुए हैं, बग फिक्सेस हुए हैं, कैमरा इंप्रूवमेंट हुए हैं, सिस्टम जो है सिक्योरिटी पैच लेवल जो है अपडेटेड हो गया है और जो है सेटिंग्स का जो है टोटली यूआई थोड़ा सा चेंज किया गया है, थोड़ा सा ट्विक्स किया गया है, ठीक है। और कुछ ज़्यादा इंप्रूवमेंट नहीं किया गया है, स्पेशली बग फिक्सेस में जो है ध्यान दिया गया है। और ये जो टोटल अपडेट 241 एमबी का होगा, जो कि एक जो है अपग्रेडेबल आपको अपग्रेडेबल अपग्रेडेबल रोम पैकेज में आपको मिलेगा अपने अपडेट ऐप पे। अगर आप फुल रोम पैकेज की बात करें तो लगभग 1.4 या 1.6 जीबी का रोम पैकेज होगा, जो कि अभी अवेलेबल नहीं है। अगर जब भी, भी अवेलेबल होता है फुल पैकेज रोम, मैं जो है लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, ठीक है। तो अभी सिर्फ कुछ जो है रैंडम यूज़र्स को मिला है, लेकिन बहुत जल्द जो है सबको मिल जाएगा। मतलब 2-3 दिन में सारे कुछ जो है Xiaomi users, Xiaomi Redmi Note 3 users को जो है मिल जाएगा, पक्का गारंटीड है, ठीक है। तो जैसे कि Xiaomi ने बोला था कि मिड दिसंबर को जो है Redmi Note 3 को मिल जाएगा। कुछ जो है लीक आए थे, लीक एम आई यू आई फोरम में कुछ लीक्स अपडेट आए थे कि जो है मिड दिसंबर में मिल जाएगा Redmi Note 3 में, और वही हुआ और जो है Redmi Note 3 को अब, अब जो है मिड दिसंबर में अपडेट मिल गया है। तो बहुत ही अच्छी बात है, स्टेबल का अपडेट हमको जो है मिल रहा है अभी। और ये जो है मुझे जो है लगता है लास्ट अपडेट होने वाला है Redmi Note 3 के लिए। इसके बाद जो है एम आई यू आई 11 की जो भी अपडेट आने वाला है वो जो है कैंसिल कर दिया गया है शायद जो है Redmi Note 3 के लिए। हालांकि ऑफिशियल न्यूज़ क्या आता है कि क्या जो है फर्दर अपडेट Redmi Note 3 को मिलेगा कि नहीं, उसके लिए वेट करते हैं। अगर कुछ आता है तो मैं आपको इन्फॉर्म ज़रूर कर दूंगा। तो फ्रेंड्स, अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा होगा, इन्फॉर्मेशनल लगा होगा, तो प्लीज़ वीडियो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और मेरे चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिए। Thank you for watching this video.